छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में शनिवार को पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई थी। इस मुठभेड़ में सिमडेगा के रहने वाले सीआरपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट शांति भूषण तिर्की का पार्थिव शरीर रविवार की सुबह रांची एयरपोर्ट पर पहुंचा। रांची एयरपोर्ट पर पार्थिव शरीर के आने के बाद वीर शांति भूषण अमर रहे, भारत माता की जय के नारों से पूरा एयरपोर्ट गूंजने लगा। शांति भूषण के पार्थिव शरीर को सीआरपीएफ कैंप ले जाया गया है, जहां राज्य के राज्यपाल और मुख्यमंत्री सहित सीआरपीएफ और पुलिस के आला अधिकारी शहीद शांति भूषण तिर्की को अंतिम श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। शहीद शांति भूषण का अंतिम श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद शांति भूषण का अंतिम संस्कार रांची में ही होगा। सीआरपीएफ और झारखंड पुलिस की तरफ से इसकी तैयारियां की जा रही है। बीजापुर में नक्सलियों से लोहा लेते हुए शहीद हुए असिस्टेंट कमांडेंट शांति भूषण मूल रूप से सिमडेगा जिले के बोलवा प्रखंड के कसीरा गांव के रहने वाले थे, लेकिन उनका पूरा परिवार रांची के डिवडी इलाके में कई वर्षों से रह रहा था। शहीद शांति भूषण तिर्की के पिता बीएसएफ से रिटायर होकर रांची स्थित आवास में ही रह रहे हैं। छत्तीसगढ़ में पोस्टिंग होने के बाद शहीद की पत्नी पुष्पा तिर्की, 10 वर्षीय बेटा अनिकेत और 2.5 साल की बेटी अनिशा अपने दादा के साथ ही रांची स्थित घर में ही रह रहे थे।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।